नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं buxar Khabar. डेली newsbuletin में आपका स्वागत है। इसके मुख्य प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। नीचे की तरफ खिसक रहा है गंगा का पानी, अभी रखनी होगी सावधानी। छह अपराधियों को पुलिस ने दबोचा, तीन असलहे बरामद। डीएम ने जारी किया लाइसेंसी शस्त्रों के सत्यापन का आदेश। 19 को मनेगा मुहर्रम, पुलिस ने किया शहर में फ्लैग मार्च। इटाढ़ी के बसुधर में दो पक्ष के लोग आपस में रास्ते के विवाद को लेकर भिड़े। डीएम ने किया चौसा अंचल कार्यालय का निरीक्षण, जीविका समूह से मिले। पूर्व मंत्री संतोष निराला बने महादलित आयोग के अध्यक्ष, विधायक ने दी बधाई। अखिलेश सिंह ने डुमरांव विधानसभा को सूखा क्षेत्र घोषित करने की रखी मांग। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं
कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर।
बुलेटिन की पहली सुर्खी है, गंगा के जलस्तर में कमी देखी जा रही है। पिछले दो दिन अर्थात गुरुवार और आज शुक्रवार को भी पानी एक घंटे प्रति सेंटीमीटर की रफ्तार से नीचे उतर रहा है। आज की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार शुक्रवार की सुबह आठ बजे पानी का उच्चतम जलस्तर छप्पन मीटर दशमलव एक पाँच था। वैसे अभी सावधानी रखनी होगी क्योंकि ऊपर से गंगा नदी में पानी का दबाव बहुत कम नहीं हुआ है। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, अपराध की योजना बना रहे छह अपराधियों को जिले की पुलिस ने समय रहते दबोच लिया। एसपी मनीष कुमार ने गुरुवार को पत्रकार वार्ता के दौरान यह जानकारी दी। आप देख रहे हैं उनके कार्यालय कक्ष में पीछे काले कपड़े का नकाब ओढ़े छह युवक खड़े हैं, जिन हाथों में देश का भविष्य होना चाहिए, इनमें हथियार लहरा रहे हैं। इनके पास से तीन कंट्री मेड आर्म्स अर्थात दो देसी पिस्टल और एक तमंचा बरामद हुआ है। गिरफ्तार किए गए दो युवक प्रताप सागर के रहने वाले हैं। नया भोजपुर ओपी की पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार किया। अन्य एक बक्सर नगर तथा तीन राजपुर के बहुआरा के रहने वाले हैं। इसकी विस्तृत खबर आपको हमारी buxarkhabar की वेबसाइट पर मिल जाएगी। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, पुलिस प्रशासन के आग्रह पर जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने लाइसेंसी शस्त्रों के भौतिक सत्यापन का आदेश जारी किया है। पुलिस कुछ दिनों से लगातार गोली का हिसाब लेने के लिए लाइसेंसी शस्त्र धारकों को थाने में बुला रही थी, लेकिन सभी नहीं पहुंच रहे थे। इसलिए अब आठ, नौ एवं दस अगस्त को सभी थानों पर जिलाधिकारी के आदेश पर शस्त्रों के भौतिक सत्यापन का कार्य होगा। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, उनतीस को मनेगा मुहर्रम। आप देख रहे हैं जिले की पुलिस बीते दिन गुरुवार की देर शाम शहर में फ्लैग मार्च करती देखी गई, क्योंकि करबला से मिट्टी उठाने का सिलसिला शुरू हो गया था। पारंपरिक शस्त्रों के साथ युवाओं की टोली हासे हुसैन करते हुए नगर में दिखी। आज शाम तजिया भी निकलेगा। उनतीस को मुहर्रम मनाया जाएगा। इस वजह से कई सरकारी कार्यालयों में शनिवार को अवकाश भी रहेगा। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, इटाढ़ी थाना क्षेत्र के वसुधर गांव में रास्ते के विवाद को लेकर दो पक्ष के लोग इस कदर भिड़े कि वहां जमकर लाठियां चली। हालांकि भूमि विवाद, रास्ते के विवाद में अक्सर इस तरह की घटनाएं देखने को मिलती हैं। प्रशासन से प्राप्त जानकारी के अनुसार इस गांव के रहने वाले मुक्तेश्वर कुशवाहा और सुभाष कुशवाहा के परिजन आपस में इस तरह लाठियां लेकर भांजते दिखाई दिए। कई लोग चोटिल भी हुए हैं। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने बीते दिन गुरुवार को चौसा अंचल कार्यालय का निरीक्षण किया। उन्होंने सबसे पहले बायोमेट्रिक्स अटेंडेंस को लेकर के सभी पदाधिकारियों कर्मियों को निर्देश दिया, समय से हाजिरी बननी चाहिए। चौसा से सटे उस कारखाने में भी वे गए जहां जीविका दीदियां सैनिटरी पैड बनाती हैं। उन्हीं के साथ यह ग्रुप तस्वीर सोशल मीडिया पर प्रशासन ने उपलब्ध कराई है। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, पूर्व मंत्री संतोष निराला जो राजपुर से विधायक थे, अब एक बार पुनः पावर में हैं। उन्हें महादलित आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। मुख्यमंत्री ने उन्हें इस पद पर मनोनीत किया है। इसकी जानकारी देते हुए सदर विधायक संजय तिवारी ने उन्हें बधाई दी है। अब जिले के महादलितों का उचित विकास हो सकेगा। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, लोजपा के अध्यक्ष अखिलेश सिंह बीते दिन अपने विधानसभा क्षेत्र के विभिन्न गांवों में भ्रमण कर लौटे और मीडिया को प्रेस बयान जारी कर कहा, डुमरांव विधानसभा क्षेत्र के खेतों की हालत बहुत बुरी है। इस क्षेत्र को सरकार सूखाग्रस्त क्षेत्र घोषित करे और किसानों को उचित मुआवजा दे। अखिलेश सिंह लोजपा के जिलाध्यक्ष हैं और इन दिनों राजनीति को लेकर खासे चर्चा में बने हुए हैं। अब चलते चलते आपके लिए छोटी सूचना, प्रत्येक रविवार को buxarkhabar दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कॉलम प्रस्तुत करता है, जिसमें आप देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxarkhabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।